Hi friends, कैसी हो आप लोग उमीद है आप लोग मस तोंगे स्वास्ट होंगे This is Jagdhati, my blessings आपके साथ हैं आप ऐसी हसते हैं, मुस्करादे हैं आज हम पढ़ेंगे What is Science Science के बारे मेंपढ़ेंगे And Science क को ब्रेंचे सुती हैं उनके बारे मेंपढ़ेंगे What is Science And इसका मतलब क्या होता है जो हमारे सराउंडिंग यानि की फिसकल वर्ड का मतलब भातिक जगत और भातिक जगत का मतलब क्या होता है कि द्रश्रिमान जगत यानि की जो कुछ पर हमें संसार में नजर आ रहा है जो कुछ हम देख सकते हैं चू सकते हैं खा सकते हैं पी सकते हैं जिस पर बैठ सकते हैं चल सकते हैं यह सब कुछ बहुत एक संसारा जहीं की बहुत एक जगत यह है वैसी कल वर्ड है То हमने यह जाना शाए दो प्रेंड्स के फिस्कल वर्ड है इसका मेंस आपने और चाणिए जो हमने हमें नाचरल लौ लिखा हón इसका मेंस की होता है तो natural law मतलब की प्रिकृत के नियम के बारे में हम study करते हैं तो science में physical word और natural law के बारे में study करते हैं अब हम आगे friends जानेंगे introduction of science की ये science word जो है वो कहां से आया है हमें ये तो जाना की science में physical word और natural law के बारे में study करते हैं अब यह साइन्स वर्ड आया कहां से ही रानेंगे तो साइन्स वर्ड जो होता है यह हमारे जो साइन्स टिया यह साइन्स टिया वर्ड से साइन्स वर्ड आया है अब यह साइन्स टिया जो है वो कहां से है वो लेटिन लेंग्योस के साइन्स टिया वर्ड से यह साइन्स लाया वो science कहां से लीए लेटिन भासा के science trial science trial word से यह word लाया गया है इसका मतल्ब क्या होता है science trial का मतलब होता है knowledge umaniatib की systematic knowledge based on fact observation and experimental मतलब की science में क्या होता है science में systematic knowledge systematic knowledge की study करता है यानि कि जो हमारी बोडी पार्टे हैं बोडी में जो हमारे सिस्टम होते हैं जैसे कि लिवर है इस्टमक है कालवेटर हैं इंटेस्टाइनल है इन सब के बारे में हम अलग-अलग पार्टिकलर एस्टिडी करते हैं और इनके इस्टडी हम कैसे कहते हैं observation and experimental के according observation and experimental के according करते हैं जो यह observation होता है इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को observe करना यानि देखना तो हम जो हमारे बोडी पार्ट्स होते हैं उनको देख कर हम उनके study करते हैं या experiment जो हमारे जो है उनकी करते हैं तो science में क्या होता है science में systematic knowledge जो हमारे system wise जो हमारे organs होते हैं उनके study करते हैं किसके थूप अबजर्वेशन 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 ए experimental के थूप ठीक है फ्रेंट सब जानेंगे कि यह आगे लिखा है on the basis of it occupies science is divided into three main category science जो होती है वो उनके फ्री में category होती है एक होती है abstract एक होती है abstract science शोशल science and natural science so abstract science क्या होता है अब हम जैने कि यह abstract science कहां पर है यह हमारा abstract science के पारे में study करेंगे तो abstract science मतलब कि जो हमारे numbers होते हैं जो mathematical values होती है उनके बारे में study करना आवेस्ट्रेक्ट साइंस के अंत्रगर आता है जो आवेस्ट्रेक्ट आप हम यह फ्रेंट चाहिए हैं कि यह जो हमारा magnitude का मतलब होता है value, quantity, size and measure तो आवेस्ट्रेक्ट साइंस में हम numbers जो mathematics, science, traffic यानि कि जैसे कि हमारे जो subject हम पढ़ते हैं आवेस्ट्रेक्ट साइंस में यानि कि हम इसमें mathematical ही तो सीखते हैं तो mathematics की जो study होती है जो परिमार magnitude यानि परिमार बैलूम, quantity, size में जो इन सब की जो study करते हैं वो हम आवेस्ट्रेक्ट साइंस में करते हैं अब फ्रेंट्स दूसरा आ जाता है हमारा social science दूसरा जाता है हमारा social science फ्रेंट्स अब social science के बारे में study करते हैं study of social activities of men based on traditional and reasoning example, sociology, political science, economics, geography and so on friends, social science में हम study क्या करते हैं जो जहां पर man रहता है मतलब जहां पर ये man है एक बैक्ति जो है अपनी society में जहां रहता है तो वो कैसे मतलब based on traditional मतलब कि उसके traditional या reasoning के बारे में study करते हैं जहां पर एक बैक्ति रहता है अपनी society में तो उसके आसपा क्षटम होता है उसके बारे में study करना एक्सेंपल जिसे socialology में हम क्या करते हैं एक बैक्ति के बारे में उसके आसपास surrounding इसका environment उसकी society इनके बारे में study करते हैं तो एक्सेंपल के लिए socialology, political science, economic, geography इन जब की चुटी होती है वो क्या आते है social science के according अब फ्रेंस जानेंगे natural science के बारे में natural science के होता है also called basic science, natural science को हम natural science को बारे में study करना science के लाता है तो science में natural science के बारे में study की जाती है यानि कि nature के बारे में study की जाती है उसे क्या कहते हैं अब फ्रेंस उसे कहते है हम natural science अब फ्रेंस बड़ता है next based on the nature of study, natural science is divided into two groups महलत की based on the nature of study, study क्या according है हम कहा चाहे तो natural science को होती है वो तू फिल्स में बाती गए है तू फिल्स में उसे डिवाइट किया गया है एक क्या है एक physical science है दुशा क्या है biological science और फ्रेंस physical science क्या होता है नेचर साइंस में यह physical science क्या होता है नेचर साइंस में यह physical science मतलब हमने पहले ही पता है physical science मतलब जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, खा सकते हैं, बी सकते हैं, बैठ सकते हैं, यह जब सब चीज़े होती है, फिस्कल साइंस में आते हैं, बाइलोजिकल साइंस के होता है, जो जीव से लेटर होता है, जीव से लेटर होता है, तो बाइलोजिकल साइंस आप हम नेक्स्ट पढ़ेंगे तेछल सां справ थास। and asrosiy and Shawn फिसकल साइंस इन हे किस on? ठोल लिविंग्सस न कि अ में नोन लिविंग वोता है इन के बार में स्थडी करते है जैसे कि फिजिक्स है किमिश्टरी हैै microsology है geology हैούμε है de metrology अगर하고 on next biological science , बायलोजिकल साइंस कहा है ओषभी है? what is the biological science ifi लाइफ साथ स्छ साथ यह भाइ राओ वी बहुंते हैं यह है भाइलोजी भी वी बहुते है अब नेक्स राहिए हैं On the basis of nature of history, it occupies science is further classified into two branches, pure science and applied science. What is on the basis of nature of history? History according to science is further classified into two branches. The science is further classified into two branches. One is pure science and the other is applied science. Now we will say pure science. So friends, what is pure science? Basic science with extension of knowledge, e.g. discovery, investigation, research, invention and so on. What is pure science? Basic science with extension of knowledge, e.g. discovery. That means that in our basic sciences we discover, investigation, research, invention and so on. and so on. All of those who study and all of those who create knowledge, we call pure science. I have understood what is pure science. Now we will learn applied science. So what is applied science, friends? What is applied science? What is applied science? Application of basic knowledge as a technology in the benefit of men in physics, chemistry, geography, geology, astronomy, meteorology and so on. It means application of basic knowledge as a technology. It means that what is applied science? It means that what is applied science? It means that we create basic knowledge in applied science. We create technology in basic knowledge. The technology in which you will understand, the techniques are used to study in applied science. They are used to applied science according to applied science. So what is applied science? Like physics, chemistry, geography, geology, astro, metrology, geography, geology, astro, metrology. All of those who study in applied science are used to be applied science. So what is applied science? Technology is used to study in applied science. And what is the benefit of men? We. Okay. So similarly based on the nature of studies is occupied by biological sciences. It is also categorized into two fields, pure and applied biology. It means last we have written similarly based on nature of history. Nature of history according to biological sciences. Biological science is also categorized into two fields. It is also categorized into two fields. It is in two fields. Pure and applied biology. So we have studied what is applied science. What is applied science? What happens science? The physical world is natural studies. And how is applied science? Where is applied science? Science is divided. the abstract social, natural and biological science. In two fields. The biological sciences are pure and applied. So friends, how did you research? How do you take a comment so far? Thank you so much my friends. झाल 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 झाल